Hello students, welcome back to my channel. Consignment accounting इस चैप्टर की सीरीज चल रही है। ऑलरेडी इस चैप्टर के बेसिक्स हम लोग पहले वाले वीडियोस में कवर कर चुके हैं। अगर आपने वो वीडियोस अब तक नहीं देखे तो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वरना मैं उसका एक लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। बात करें इस वाले वीडियो की, तो इस वाले वीडियो में हम लोग एक नया एंट्री करने वाले हैं जो इससे पहले हमने कभी नहीं किया। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, हम लोग कर रहे हैं journal entries in the books of consignor. मैं आपको एक बार फिर से journal entries बता दूं, ये journal entries है in the books of consignor, जिसमें से हमने गुड्स कंसाइन की एंट्री, अगर Consignor ने कोई खर्चा पे किया तो क्या एंट्री आएगी, अगर एडवांस रिसीव होगा तो हम लोग क्या एंट्री पास करेंगे, कमीशन की एंट्री, Consignee के कुछ खर्चों की एंट्री, ये सारी journal entry हम लोग ऑलरेडी पहले वाले वीडियोस में कवर कर चुके हैं। इस वाले वीडियो में मैं आपको एक नया journal entry सिखाने वाला हूँ जो इससे पहले हमने कभी नहीं किया। आगे बढ़ने से पहले पिछले सम में जो हमने किया था, पिछले वीडियो में मैंने आपको क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू निकालना सिखाया था। क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू निकालने के लिए हम लोग दो तरीके के खर्चे ऐड करते हैं, एक Consignor के और एक Consignee के। तो कौन से खर्चे लेने Consignor के और कौन से लेने Consignee के, उसका लिस्ट यहाँ पर मैंने बना के आपको दे दिया है। ठीक है, अच्छा कौन कौन से खर्चे नहीं लेने उसका लिस्ट भी यहाँ पर है। ये सारे पार्ट हम लोग क्लोजिंग स्टॉक, अ, कैलकुलेट करते वक्त नहीं लेते। Selling and distribution, insurance goods का, बैड डेब्ट्स, ये सारी चीज़ें लेनी नहीं है। ठीक है, ओके, सो आगे बढ़ते हैं। आ, ये हमारा नया एग्जाम्पल है जो हम लोग करने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहले क्वेश्चन में देखते हैं क्या बोला है। क्वेश्चन में बोला है Sen and company of Calcutta consigned. जो इंसान गुड्स कंसाइन करता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Consignor. हम लोग सेन एंड कंपनी बन जाएंगे। सेन एंड कंपनी का नाम कहीं पर भी आएगा नहीं। आगे बोला है goods costing rupees twenty five thousand to their agent, uh, Mushtaq of Mysore. ठीक है, यहाँ तक हमने गुड्स कंसाइन कर दिया। आगे क्या बोला है, on which they pay freight, insurance and charges of fifteen hundred. यहाँ तक सेकंड पार्ट हो जाएगा। तो पहले हम लोग गुड्स कंसाइन करने की एंट्री करेंगे, उसके बाद जो हमने खर्चे पे किए हैं उसकी एंट्री करेंगे, एक्सपेंसेस की। ठीक है, ओके। फिर आगे क्या बोला है, कॉमा के बाद आगे बोला है drawing on him a bills of exchange at ninety days for twenty thousand. हमने एक बिल ऑफ एक्सचेंज ड्रॉ किया है। हम कौन है, हम सेन एंड कंपनी है। ठीक है, सेन एंड कंपनी ने मुश्ताक को गुड्स कंसाइन किया, बराबर। अच्छा, अब क्योंकि हमने उसको गुड्स कंसाइन किए तो हमको कुछ एडवांस भी चाहिए, तो हमने इस बार एडवांस कैश या चेक से नहीं लिया, बिल्स ऑफ एक्सचेंज के थ्रू लिया। तो हमने एक बिल ड्रॉ करके उसको दिया, अब मुश्ताक उसको साइन करके हमको रिटर्न करेगा। ये इस सेंटेंस का मतलब है, drawing on him a bills of exchange of ninety days for rupees twenty thousand. अब यहाँ से ना नया पार्ट आता है। ठीक है, अच्छा अगर मैंने बिल लिया है तो बिल की journal entry यहाँ पर ये रहा। अगर हम लोग बिल्स रिसीवेबल एज एडवांस लेते हैं तो journal entry है bills receivable account debit to consignee.
ठीक है, ओके। अब तक कोई भी नया पार्ट आया नहीं, नया पार्ट अभी आने वाला है जो इसके पहले हमने कभी नहीं किया, ये वाला पार्ट नया है। उन्होंने बोला है they discount the bill, they means कौन, सेन एंड कंपनी की बात हो रही है, at a mercantile bank being charges rupees two hundred, ठीक है। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में भी जब हम लोग बिल्स ऑफ एक्सचेंज का चैप्टर करते थे, वहाँ पर भी जब बिल हमारे पास ड्रॉवर के पास होता था तो वो उसको बैंक में जाके डिस्काउंट करने का एक ऑप्शन होता था उसके पास, लेकिन बैंक वाले एक चार्जेस काट लेते थे, फ्री में सर्विस उसको नहीं देते थे, राइट, जिसको हम लोग डिस्काउंट बोलते थे। तो वही सेम journal एंट्री हम लोग आज करने वाले हैं, यही नया पार्ट है। फिर आगे बोला after two months they received from their agent and account sales. Account sales की एंट्री हमको आती है informing that the entire consignment has been sold for rupees thirty five thousand, thirty five thousand sales है। आगे बोला एक्सपेंसेस रुपीज सेवन हंड्रेड, ये Consignee का खर्चा है, बिकॉज सेल किसने किया है, Consignee ने, तो खर्चा भी बट ऑब्वियसली किसने किया होगा, Consignee ने। आगे बोला showing as a deduction the agreed commission, commission भी दे दिया है two percent on the amount realise, amount realise का टू परसेंट हमको कैलकुलेट करना है। आगे बोला a draft on syndicate bank was enclosed for the balance due. अब ये बैलेंस ड्यू के लिए आपको पता है हमको अकाउंट बनाना पड़ता है, बिना अकाउंट बनाए हम लोग क्या नहीं कर सकते, बैलेंस ड्यू नहीं फाइंड कर सकते, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट नीचे दिया है, उन्होंने बोला है show important ledger, journal entry तो करना ही नहीं बोला, वो लोग बोल रहे डायरेक्टली लेजर बनाओ in the books of both the parties. जैसे कि आपको पता है हमको Consignee का नहीं आता, Consignor का आता है, तो हम लोग लेजर अकाउंट्स को प्रिपेयर करेंगे लेकिन in the books of Consignor. तो आगे बढ़ते हैं, लेकिन क्योंकि आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं, हम लोग क्या डायरेक्ट बना सकते हैं क्या? डायरेक्ट हम लोग हमारा कंसाइनमेंट का अकाउंट बना सकते हैं? हाँ बना सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको journal एंट्री रफ में पास करनी पड़ेगी। आप चाहो तो डायरेक्टली भी कर सकते हो, ठीक है। देखो हमारा फर्स्ट journal एंट्री क्या होता है, फर्स्ट journal एंट्री होता है गुड्स कंसाइन करने का, जिसकी journal एंट्री होती है, मैं रफ में कर रहा हूँ, पूरा नहीं कर रहा हूँ journal. Consignment account debit to क्या आएगा, goods sent on consignment, right. Consignment account क्या हो रहा है, डेबिट हो रहा है, तो इसकी एंट्री हम लोग कहाँ करते हैं कंसाइनमेंट के डेबिट साइड पे। यहाँ पर आएगा गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट। कितना गुड्स कंसाइन किया था हमने, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो मैं जाके यहाँ पर लिख देता हूँ ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, राइट, ओके। उसके बाद हमको दिया था Consignee का खर्चा या Consignor का खर्चा, Consignor का खर्चा, ठीक है, ऑन विच दे पे, दे कौन, सेन एंड कंपनी, तो उन्होंने पंद्रह सौ का खर्चा किया। अगर Consignor खर्चा पे करता है तो journal एंट्री क्या होती है, फिर से कंसाइनमेंट अकाउंट क्या हो जाता है, कंसाइनमेंट अकाउंट हो जाता है debit to cash bank. Again मैं आपको बता दूं, ये journal एंट्री आपको करने की जरूरत नहीं है, अगर आप डायरेक्ट कर सकते हो तो ये journal एंट्री अपने दिमाग में पास करो एंड अमाउंट ले लो, कितना है फिफ्टीन हंड्रेड, राइट। कंसाइनमेंट डेबिट हो रहा है, डेबिट हो रहा है तो कंसाइनमेंट के कौन से साइड पे करेंगे, डेबिट साइड पे क्या लिखेंगे, टू कैश बैंक अकाउंट, कितना था पंद्रह सौ, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ पंद्रह सौ, ठीक है। उसके बाद जो एंट्री है वो मेन एंट्री है, जो कि बोला है बिल्स ऑफ एक्सचेंज का। बिल्स ऑफ एक्सचेंज की journal एंट्री क्या होगी, बिल्स ऑफ एक्सचेंज की journal एंट्री होगी, एडवांस है ना, हमको मिल रहा है, तो इसकी एंट्री होती है bills receivable account debit to consignee. Consignee का नाम क्या है? मुश्ताक अकाउंट, राइट, जो था ट्वेंटी थाउजेंड का एडवांस। अच्छा, अच्छी बात है कि इसमें कंसाइनमेंट तो है ही नहीं, तो क्या इसकी एंट्री कंसाइनमेंट अकाउंट में होगी? नहीं, इसकी एंट्री हम लोग मुश्ताक का अकाउंट बनाएंगे ना तब करेंगे, ठीक है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं, आगे है main part, they discount the bill with the Mercantile Bank. Discount की एंट्री, डिस्काउंट करेंगे ना तो हमारे पास पैसा आएगा, तो इसकी जर्नल एंट्री होती है, ये न्यू जर्नल एंट्री है, ये पहली बार कर रहे हैं। Cash bank account debit, then discount लिखते थे हम लोग ट्वेल्थ में, लेकिन यहाँ डिस्काउंट नहीं लिखना है। डिस्काउंट हम लोग कहाँ डाल देंगे पता है? कंसाइनमेंट अकाउंट के अंदर। Consignment account debit to bills receivable, because, uh, जब हम लोग डिस्काउंट करते हैं तो बिल हमारे पास से जाता है। बिल का वैल्यू था ट्वेंटी थाउजेंड, हम लोग डिस्काउंट कर रहे हैं दो सौ रुपये में, तो दो सौ रुपये डिस्काउंट बन जाएगा एंड नाइनटीन थाउजेंड एट हंड्रेड हमारा क्या बन जाएगा? Cash bank. क्या इस अकाउंट के अंदर, मतलब इस जर्नल एंट्री के अंदर कंसाइनमेंट है? हाँ, डेबिट हो रहा है। कितना डेबिट हो रहा है? दो सौ। तो हम लोग लिखेंगे टू बिल्स रिसीवेबल, लेकिन अमाउंट कितना आएगा? दो सौ। ये फर्स्ट टाइम करने जा रहे हैं ये एंट्री, तो यहाँ मैं लिख देता हूँ टू बिल्स रिसीवेबल। पहले बिल रिसीवेबल सिर्फ मिला, मिलता था, इसको हम लोग डिस्काउंट नहीं करते थे, इसमें डिस्काउंट भी कर दिया, तो उसकी भी एंट्री कंसाइनमेंट अकाउंट के अंदर होगी। डिस्काउंट करने की जर्नल एंट्री क्या है? Cash bank account debit, consignment account debit to bills receivable, ठीक है। एंड जो डिस्काउंट कर रहे हैं उसकी भी एंट्री हमने कर दी। आगे क्वेश्चन में बोला था कि सेल्स हुआ है, तो सेल्स की जर्नल एंट्री क्या होती है? सेल्स की जर्नल एंट्री होती है Consignee. Consignee कौन है? मुश्ताक। तो Mushtaq account debit to consignment, ठीक है। ये मैं रफ में कर रहा हूँ because journal entry बोला नहीं है, ठीक है। तो Mushtaq account debit to consignment, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, कितने का सेल किया है? थर्टी फाइव थाउजेंड का ना, तो यहाँ पर आ जाएगा thirty five thousand, thirty five thousand, ठीक है। तो आगे की एंट्री करते हैं आ, इसके अंदर, सेल के अंदर, कंसाइनमेंट के अंदर, क्योंकि कंसाइनमेंट क्रेडिट हो रहा है तो क्रेडिट साइड पे क्या लिख देंगे हम लोग? बाय मुश्ताक अकाउंट। ये सेल की एंट्री है, ठीक है। कितना दिया है? थर्टी फाइव थाउजेंड का सेल हुआ तो थर्टी फाइव थाउजेंड लिख दिया। Then आगे हम लोग को सब में दिया है Consignee का खर्चा विच इज सेवन हंड्रेड, तो इसकी जर्नल एंट्री कैसे होगी? क्योंकि Consignee का खर्चा है, खर्चा हो रहा है तो कंसाइनमेंट अकाउंट फिर से क्या हो जाएगा? डेबिट टू, लेकिन इस बार Consignee का नाम आ जाएगा। Consignee का नाम क्या है? मुश्ताक। तो यहाँ पर नीचे हम लोग लिख देंगे, अ, मुश्ताक अकाउंट, ठीक है। सेवन हंड्रेड, यहाँ भी सेवन हंड्रेड। तो अगेन कंसाइनमेंट डेबिट हो रहा है, डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड पे जाके क्या लिखना चाहिए हम लोगों को? अ, मुश्ताक अकाउंट, ठीक है। और अमाउंट सात सौ रुपया। ये है Consignee के एक्सपेंसेस, ठीक है। एंड ये था हमारा खुद के एक्सपेंसेस। अब हम लोग कोशिश करेंगे कि ना विदाउट जर्नल ही लेजर बनाएं, ठीक है, क्योंकि इस समय जर्नल बोला नहीं था तो बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बना रहा हूँ रफ में ताकि आपको आइडिया आ जाए कि एंट्री कहाँ से आ रही है।
ओके, आगे बढ़ते हैं। देन फिर कमीशन की journal entry, कमीशन की journal entry मैं आपको बता दूं, कमीशन की journal entry और जो हम लोग एक्सपेंसेस पे करते हैं Consignee, मतलब ये वाली एंट्री, ये एक्सपेंसेस की एंट्री है, राइट, ये एंट्री और कमीशन की एंट्री सेल होती है, सॉरी ये तो सेल की एंट्री है, Consignee, हाँ ये रहा Consignee का एंट्री, ये वाला consignment account debit to Mushtaq, ये हमारे Consignee के खर्चे का एंट्री था। ये एंट्री और जो हमारा कमीशन का एंट्री है वो सेम है, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ consignment account debit to Mushtaq again, ठीक है। एंड यहाँ पर टू परसेंट निकालना है सेल्स का, तो thirty five thousand into two percent, thirty five thousand का टू परसेंट निकालेंगे तो आंसर आएगा सेवन हंड्रेड। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड। इत्तेफाक से कमीशन एंड एक्सपेंसेस का अमाउंट सेम है, तो कंफ्यूजन मत क्रिएट कर लेना। यहाँ पर देखो एंट्री भी सेम ही आने वाली है टू मुश्ताक, लेकिन ये कमीशन है, ठीक है, यहाँ पर ब्रैकेट में डाल देता हूँ commission which is seven hundred. Okay, तो अब आगे सब में देख लेते हैं। फिर तो ये ड्राफ्ट है, ड्राफ्ट तो हम लोग को जो Consignee का अकाउंट है उसी से मिलेगा। क्लोजिंग स्टॉक इस समय नहीं है, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, टोटल करके चेक कर सकते हैं प्रॉफिट आ रहा है कि लॉस। ये साइड का टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड है एंड ये साइड का टोटल थर्टी फाइव थाउजेंड है। थर्टी फाइव थाउजेंड में से अगर हम लोग इस सबको माइनस कर दे तो कितना बचेगा, जो बचेगा वो हमारा बन जाएगा प्रॉफिट। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ टू प्रॉफिट, तो हमारा प्रॉफिट आएगा, माइनस करेंगे तो ज़रा माइनस कर देते हैं, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड प्लस पंद्रह सौ प्लस दो सौ प्लस चौदह सौ, ये डेबिट साइड का टोटल है माइनस थर्टी फाइव थाउजेंड, तो आ रहा है छः नौ सौ। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ प्रॉफिट है ये हमारा छः हज़ार नौ सौ, ठीक है। देन फिर हम लोग को बनाना है हमारे Consignee का अकाउंट। Consignee है हमारा मुश्ताक, मुश्ताक का अकाउंट हम लोग को बनाना है, जिसके अंदर आ, देखो फर्स्ट एंट्री तो ये था, इसमें मुश्ताक है नहीं तो ये नहीं आएगा, इसमें भी मुश्ताक नहीं था, इसमें मुश्ताक था, हाँ क्रेडिट हो रहा है तो हम लोग बाय बिल्स रिसीवेबल डाल देंगे, ठीक है। यहाँ मैं लिख देता हूँ बाय बिल्स रिसीवेबल। अगर मुश्ताक डेबिट होगा तो डेबिट साइड, क्रेडिट होगा तो क्रेडिट साइड, ठीक है। ये एक एंट्री में मुश्ताक था, उसके बाद ये वाली एंट्री में भी मुश्ताक था, Mushtaq account debit to consignment है तो डेबिट हो रहा था, तो मुश्ताक के डेबिट साइड पे हम लोग लिख देंगे टू कंसाइनमेंट, ये सेल की एंट्री है, ठीक है, थर्टी फाइव थाउजेंड। देन फिर आ, उसके बाद दो एंट्री में आ, मुश्ताक क्रेडिट हुआ है टू टू, तो मतलब बाय में आएगा एंट्री, बाय में लिखेंगे बाय कंसाइनमेंट दो बार, बाय कंसाइनमेंट फिर से आ जाएगा बाय कंसाइनमेंट, और दोनों का अमाउंट भी सेम है सात सौ सात सौ, ठीक है। तो यहाँ मैं लिख देता हूँ सात सौ, यहाँ पर भी आ जाएगा सात सौ, बस। उसके बाद तो कोई एंट्री बची नहीं है, तो टोटल करेंगे, टोटल करके देखते हैं कितना अमाउंट आएगा। ये साइड का टोटल है थर्टी फाइव थाउजेंड।
ये साइड का अमाउंट है थर्टी फाइव थाउजेंड एंड नीचे वाले को ऊपर से माइनस करेंगे जो बचेगा वो बन जाएगा बाय बैंक अकाउंट। जो बोला था ना बैलेंस ड्यू बैंक के थ्रू देंगे, बैंक ड्राफ्ट के थ्रू, इसीलिए बैंक लिख दिया हम लोगों ने। ज़रा देखते हैं कितना आ रहा है, ट्वेंटी थाउजेंड प्लस चौदह सौ, सॉरी ट्वेंटी थाउजेंड प्लस चौदह सौ माइनस थर्टी फाइव थाउजेंड, तो आ रहा है तेरह हज़ार छः सौ। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ तेरह हज़ार छः सौ, ठीक है। देन एक अकाउंट और बनाते हैं हम लोग, वो जो क्या होता है गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट का, ये भी मैं बना देता हूँ। गुड्स सेंट ऑन कंसाइनमेंट में एक ही एंट्री आती है, पहले तो यहाँ पर आता है बाय कंसाइनमेंट, ठीक है, यहाँ पर लिख देंगे हम लोग ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एंड तभी का तभी तुरंत यहाँ पर हम लोग और एक अकाउंट लिख देते हैं विच इज़ ट्रेडिंग अकाउंट, ठीक है, सेम अमाउंट यहाँ पर डाल देते हैं एंड ये अकाउंट भी क्या कर देते हैं, बैलेंस कर देते हैं। यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, यहाँ पर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड एंड हमारा काम खत्म। ये हमने Consignor की बुक्स के अंदर तीन जो लेजर बनाते हैं हम लोग वो बना दिए, ठीक है। अब जो दूसरी पार्टी है Consignee, अब तक हम लोग ने उसका कोई भी पार्ट किया नहीं है, हम लोग सिर्फ Consignor कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वाले में जो नया पार्ट था वो था हमारा ये जो बिल हमने डिस्काउंट किया था, इसकी journal entry और इसका पोस्टिंग, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो आपको पता है क्या करना है, लाइक करो, सब्सक्राइब करो, शेयर करो।